जुदा हुई आप Congress की राहें, दोनों पार्टियों में शुरू हुआ आरोपों का दौर। चुनाव खत्म होते ही पार्टी ने किया किनारा, आपने Congress पर फोड़ा हार का ठिकरा। नमस्कार, टर्निंग पॉइंट में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। हाथी के दांत खाने के अलग और दिखाने के अलग। Lok Sabha chunav खत्म होते ही विपक्षी पार्टियों का भी यही हाल हो गया है, क्योंकि चुनाव के वक्त तक जिन पार्टियों के नेता एक दूसरे के साथ गलबैयां कर रहे थे वो अब एक दूसरे पर ही आरोप लगा रहे हैं, जिसकी वजह से विपक्षी पार्टियों को जमकर किरकिरी का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि किस तरह से ये नेता चुनाव के वक्त एक साथ मिलकर एक मंच पर नजर आते हैं, जनता को गुमराह करते हैं और वोट से अपनी झोली भरते हैं, लेकिन चुनाव खत्म होते ही इनके रास्ते अलग हो जाते हैं। अब सब कुछ ऐसा ही देखने को मिला है Lok Sabha chunav खत्म होते ही, क्योंकि जिस तरह से Congress में भयंकर मारधाड़ शुरू हो गई है, तो वहीं दूसरी तरफ सुनीता केजरीवाल ने भी खेल करना शुरू कर दिया है। एक बैठक से कैसे सुनीता केजरीवाल ने पूरी बाजी पलट दी और Congress को भयंकर पटखनी दी है, उसको सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। तो क्या कुछ है पूरा मामला, आपको पॉइंट टू पॉइंट बताते हैं। Lok Sabha chunav खत्म होने के साथ ही Aam Aadmi Party और Congress के बीच घमासान तेज हो गया है। दिल्ली और Haryana में आपके निराशाजनक प्रदर्शन के बाद Aam Aadmi Party के नेता Congress को घेरने में लगे गए हैं। अभी हाल ही में दिल्ली सरकार के मंत्री Gopal Rai ने कहा था कि दिल्ली विधानसभा के लिए देश भर में कोई गठबंधन नहीं बना है और हम दिल्ली में अपनी अपनी पूरी ताकत से विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे। अब Haryana में भी पार्टी इसी राह पर आगे बढ़ रही है। दरअसल Aam Aadmi Party ने दिल्ली और Haryana में गठबंधन कर चुनाव लड़ा था और दोनों ही राज्यों में पार्टी का खाता नहीं खुल सका। Haryana में Aam Aadmi Party के खाते में चुनाव लड़ने के लिए KURUKSHETRA की एक सीट आई थी, लेकिन यहां भी उसे हार का सामना करना पड़ा, जबकि गठबंधन की सहयोगी Congress राज्य में शून्य से बढ़कर पांच सीटें जीतने में कामयाब रही। आपने KURUKSHETRA में मिली हार का ठिकरा अब Congress नेताओं पर फोड़ना शुरू कर दिया है। Aam Aadmi Party के Haryana प्रदेश के वरिष्ठ उपाध्यक्ष अनुराग ढांडा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए Congress पर गंभीर आरोप लगाए। उन्होंने Congress नेता Randeep Surjewala और Ashok Arora पर निशाना साधते हुए उन पर भीतरघात करने का शक जताया। अनुराग ने कहा कि कुछ ताकतों ने ये कोशिश की कि Haryana में Aam Aadmi Party की भ्रूण हत्या की जाए, क्योंकि उन्हें लगा कि यदि आप KURUKSHETRA में जीतती है तो Haryana की राजनीति में तूफान आ जाएगा और बड़े राजनीतिक दलों को दिक्कत हो जाएगी, इसीलिए आपकी भ्रूण हत्या की साजिश की गई है।
अनुराग ढांडा ने कहा कि जो साजिशें KURUKSHETRA में की गई उसकी असल वजह आने वाले दिनों में समीक्षा के बाद आएगी, लेकिन हमारे कार्यकर्ता जो हमें बता रहे हैं वो संदेह पैदा करता है। कैंथल में जिस Randeep Surjewala को कद्दावर नेता माना जाता है वो कई राज्यों में प्रभारी भी रहे हैं। वो पिछली बार अपने विधानसभा चुनाव में 500-700 वोटों से हार गए थे। उसके बाद बीजेपी के खिलाफ इतनी एंटी वेव भी चल रही थी, उसके बावजूद सुरजेवाला जी के इलाके से गठबंधन 17,000 वोट पीछे कैसे रह गया, ये बात समझ नहीं आती है। जिस बूथ पर सुरजेवाला ने वोट किया वहां भी गठबंधन हार गया। ऐसे में तो सवाल तो उठेगा ही। अनुराग ने कहा कि Ashok Arora जो सीएम हुड्डा के राइट हैंड बताए जाते हैं, विधानसभा में महज कुछ सौ वोटों से हार गए थे। उनके इलाके में अगर 18,000 वोटों से गठबंधन हार जाए तो सवाल मन में जरूर उठता है। क्या गजब इत्तेफाक है कि जहां-जहां Congress के विधायक या कद्दावर नेता थे उन उन विधानसभा क्षेत्रों में हम Lok Sabha chunav में हार जाते हैं। जहां Congress के कद्दावर नेता या विधायक नहीं थे वहां हमारे कार्यकर्ता जूझ रहे थे, वहां हमारे उम्मीदवार को जीत मिली। इससे समझ आता है कि या तो सुरजेवाला और अरोड़ा जी का कोई अस्तित्व नहीं रहा, लोगों ने इन्हें नकार दिया, लेकिन अगर सुरजेवाला जी का कद है तो फिर सवाल जरूर उठेगा। उन्होंने शंका जताई कि भिवानी, महेंद्रगढ़ और करनाल में Congress ने मिलीभगत की थी, जहां Congress जीत सकी थी, लेकिन ऐसे लोगों को टिकट दिया गया जिससे गठबंधन को नुकसान हुआ। उन्होंने कहा कि 90 की 90 सीटों पर, विधानसभा सीटों पर Aam Aadmi Party अपने बूथों पर लड़ेगी। इस दौरान उन्होंने भूपेंद्र हुड्डा पर भी निशाना साधा। आपको बता दें कि गठबंधन के प्रत्याशी Sushil Gupta इस चुनाव में भाजपा के नवीन जिंदल से 29,021 वोटों से हार गए थे। KURUKSHETRA seat से जहां नवीन जिंदल को 5,42,175 वोट मिले, तो वहीं Sushil Gupta को 1,13,154 मत मिले। तीसरे नंबर पर रहे इनेलो के अभय चौटाला को यहां 78,708 वोट मिले। दिल्ली में आपका वोट शेयर 24.17 रहा, पंजाब में आपका वोट शेयर 26.02 रहा, Haryana में पार्टी का वोट शेयर 3.94 रहा, गुजरात में आपका वोट शेयर 2.69% रहा। वैसे आपको बता दें कि इससे पहले दिल्ली Congress अध्यक्ष देवेंद्र यादव ने Aam Aadmi Party की बात को ही दोहराते हुए कहा था कि दोनों दलों का ये गठबंधन Lok Sabha chunav के लिए ही था। उन्होंने कहा कि मैं साफ करना चाहता हूं कि हमारा गठबंधन Lok Sabha chunav के लिए था। हम लगातार ये कहते आए हैं कि हमारा गठबंधन Lok Sabha chunav तक सीमित था। यादव ने कहा कि Lok Sabha chunav के लिए इंडिया गठबंधन बनाया गया था।
देश के लोकतंत्र बचाने की लड़ाई में एक विचारधारा वाले लोग साथ आए। देवेंद्र यादव ने ये भी कहा कि आप और Congress के गठबंधन को जनता ने स्वीकार किया और इसीलिए वोट बढ़ गए। उन्होंने कहा कि दिल्ली में Aam Aadmi Party भी हमारे साथ आई, हमने चुनाव लड़ा, अच्छे कोऑर्डिनेशन के साथ लड़ा। मुझे खुशी है कि लोगों ने स्वीकार भी किया, हमारे वोट फीसदी बढ़ा। Congress नेता ने कहा कि विपक्ष की भूमिका निभाते हुए दिल्ली में वापसी की जाएगी। उन्होंने कहा कि हमने चर्चा की अपने सीनियर से, अगले दो दिन भी हम साथियों से संपर्क में हैं। क्या कमियां रह गई कि हम सीट नहीं जीत पाए, उन सभी चीजों पर चल रही है। हम कमियों को सुधार कर मजबूत विपक्ष की भूमिका निभाते हुए दिल्ली में भी Congress को वापस लाएंगे। वहीं इससे पहले Lok Sabha chunav के नतीजों के बाद Aam Aadmi Party ने दिल्ली में अकेले विधानसभा चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। दिल्ली के मंत्री और Aam Aadmi Party के नेता गोपाल राय ने कहा कि Aam Aadmi Party विपक्षी दल इंडिया गठबंधन का हिस्सा होने के बावजूद 2025 का दिल्ली विधानसभा चुनाव अकेले लड़ेगी। गोपाल राय ने कहा कि जहां तक विधानसभा चुनाव का सवाल है, किसी अन्य पार्टी के साथ कोई गठबंधन नहीं किया जाएगा। दिल्ली में Congress के साथ गठबंधन केवल Lok Sabha chunav के लिए ही था। दिल्ली विधानसभा चुनाव Aam Aadmi Party अकेले लड़ेगी। इतना ही नहीं, ये पूछे जाने पर कि चुनाव में क्यों हारे, गोपाल राय ने कहा कि Aam Aadmi Party के इतिहास में पहली बार पार्टी ने इतनी विपरीत परिस्थिति में चुनाव लड़ा। हमारे मुख्यमंत्री और सभी नेताओं को पकड़कर जेल में डाल दिया गया था। बैठक में हमने तय किया कि चुनाव की वजह से आचार संहिता लागू थी, जो काम रुके थे उनको करवाएंगे और विधानसभा चुनाव के लिए तैयारी करेंगे। आप नेता ने कहा कि ये पहले दिन से ही स्पष्ट है कि Lok Sabha chunav के लिए इंडिया गठबंधन बना है। जहां तक विधानसभा का सवाल है, कोई गठबंधन नहीं हुआ है। आप पूरी ताकत से चुनाव लड़ेगी। दिल्ली की सभी सात लोकसभा सीटों पर आप और Congress ने इंडिया ब्लॉक के सहयोगियों के तौर पर चुनाव लड़ा था। आपने जहां चार सीटों पर चुनाव लड़ा, वहीं Congress ने तीन सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे। हालांकि भाजपा ने राजधानी की सभी सातों सीटों पर अपनी जीत दर्ज कर शानदार प्रदर्शन किया। Aam Aadmi Party ने 2024 के आम चुनाव में दिल्ली, पंजाब, Haryana, गुजरात और असम में कुल 22 सीटों पर चुनाव लड़ा, लेकिन पंजाब से उसे सिर्फ तीन सीटें मिली। राष्ट्र पार्टी के तौर पर आपका ये पहला आम चुनाव था। पंजाब में Congress और आपने इंडिया ब्लॉक के हिस्से के तौर पर नहीं बल्कि अलग-अलग चुनाव लड़े। साल 2025 में दिल्ली में विधानसभा चुनाव होने हैं। 2020 और 2015 में हुए दिल्ली विधानसभा चुनाव में Congress एक भी सीट नहीं जीत सकी थी। Aam Aadmi Party ने जहां 70 में से बासठ सीटें जीती थी, वहीं भाजपा ने पिछले विधानसभा चुनाव में आठ सीटें हासिल की थी। उधर भाजपा नेता शहजाद पूनावाला ने कहा कि ये सिर्फ मतलब की दोस्ती थी, अब ये लोग एक दूसरे को गाली देंगे। वहीं इंडियन एक्सप्रेस से इंटरव्यू में दिल्ली Congress के अंतरिम अध्यक्ष ने देवेंद्र यादव ने माना था कि उनका गठबंधन कमजोर था। उन्होंने कहा कि हमारे पास धन की कमी थी, लवली ने भी Congress कमेटी छोड़ दी, इससे हमारी इमेज खराब हुई। दिल्ली की सभी सात सीटों पर 25 मई को वोटिंग हुई थी। 4 जून को आए नतीजे में सभी सीटों पर भाजपा ने जीत दर्ज की। Congress और आप गठबंधन एक भी सीट नहीं जीत सका। दोनों पार्टियों ने कहा कि हार की समीक्षा की जाएगी। Gopal Rai ने कहा कि हमारी बैठक में हमने दो अहम फैसले लिए हैं। आचार संहिता की वजह से पिछले दो महीने से दिल्ली में विकास के काम ठप पड़े हैं। हमने फैसला लिया कि सभी विधायक शनिवार रविवार को अपनी अपनी विधानसभा में कार्यकर्ताओं के साथ मीटिंग करेंगे, रुके हुए कामों में तेजी लाने की दिशा में काम करेंगे। इसके अलावा पार्टी के सभी पार्षदों के साथ और तेरह जून को दिल्ली के सभी कार्यकर्ताओं के साथ मीटिंग होगी। कार्यकर्ताओं के साथ बैठक करने का निर्णय भी हुआ है। पार्टी ने तय किया है कि जब तक अरविंद केजरीवाल जेल में है तब तक लड़ाई जारी रहेगी और पार्टी इसे और ज्यादा मजबूती से आगे लेकर जाएगी। Gopal Rai ने आगे कहा कि पार्टी ने कठिन परिस्थितियों में चुनाव लड़ा, हम एकजुट और मजबूत होकर उभरे हैं। अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव में Aam Aadmi Party जीत हासिल करेगी। पंजाब की तेरह लोकसभा सीटों पर आप और Congress ने अलग-अलग चुनाव लड़ा था। Congress ने यहाँ सात और आप ने तीन सीटें जीती। दो हज़ार उन्नीस के Lok Sabha chunav में Congress ने पंजाब की आठ सीटें जीती थी, वहीं आपको सिर्फ एक सीट मिली। पंजाब में Congress आप की सीट शेयरिंग पर सहमति नहीं बनी थी, इसीलिए दोनों पार्टियों ने अकेले चुनाव लड़ने का फैसला किया था। यानी कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो जिस तरह से विपक्षी गठबंधन एक साथ मिलकर लोगों को भ्रमित करने की कोशिश करते हैं, उससे भी अब पर्दा हट चुका है। टर्निंग पॉइंट में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।